आज मैं बना रही हूँ दिवाली स्पेशल बालूशाही और ये इतनी परफेक्ट बनेगी ना कि आपको खुद पर यकीन नहीं होगा और इसे बनाना इतना आसान है, एकदम परफेक्ट टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जिससे कि हलवाई से भी ज़्यादा अच्छी घर पर बन कर के तैयार होगी और बाहर से एकदम क्रिस्पी, अंदर से एकदम जूसी सॉफ्ट रहेगी। आप इसके लेयर्स देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आटा लगा लेते हैं। तो और यहाँ पर ना सारी चीज़ें आपको नाप करके यूज़ करनी है। कोई Measuring cup ले ले या फिर Measuring cup नहीं है ना तो कोई कटोरी ले ले, उससे भी आप यहाँ पर सारी चीज़ें नाप करके ले सकते हैं। तो मैं यहाँ ले रही हूँ दो कप मैदा। तो इस तरह से आप मैदे को बराबर बराबर कर लें दो कप उस तरह से, उसके बाद आप लें। कुछ भी आप अंदाजे से नहीं लें, नहीं तो जो बालूशाही है ना वो बिगड़ सकती है। नाप करके लीजिएगा तो एक ही बार में एकदम परफेक्ट बन करके तैयार होगी। अब हम लेंगे यहाँ पर बेकिंग पाउडर। तो जो बेकिंग पाउडर है और बेकिंग सोडा दोनों ही अलग चीज़ें हैं। आप यहाँ पर दोनों ही चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्वांटिटी चेंज हो जाएगी। अभी मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ बेकिंग पाउडर हाफ़ टी स्पून। अगर आप बेकिंग सोडे का यूज़ करना चाहते हैं तो one by four teaspoon use कीजिएगा, लेकिन दोनों में से कोई एक ही। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ दो चुटकी नमक, क्योंकि बालूशाही है ना मीठी होती है और अगर आप इस तरह से नमक ऐड कर देंगे ना तो आप खाएंगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा मीठा नहीं लगेगा। अब क्या करेंगे कि यहाँ पर नमक को और जो बेकिंग पाउडर है मैदे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ घी। तो वन बाय थर्ड कप घी है और एकदम परफेक्ट है। अगर आप कटोरी से नापेंगे तो मतलब दो कटोरी मैदा लीजिएगा तो वन थर्ड कटोरी आप घी ले लीजिएगा। अब मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ पानी। तो पानी की क्वांटिटी यहाँ पर आधा कप है। अगर आप इस तरह से नाप करके बनाएंगे ना तो इतनी परफेक्ट बनेगी ना पहली बार में कि आपको लगेगा कि मतलब मैंने बनाया ही नहीं है ये। अब क्या करना है कि पानी, घी और मैदे को अच्छे से मिक्स करना है और हाथों से बिल्कुल नहीं करना है। कोई चम्मच ले ले या फिर इस तरह से Spatulla ले ले, उसी से आपको यहाँ पर मिक्स करना है, क्योंकि हमें यहाँ पर मैदे को मसल मसल करके गूँथ गूँथ के नहीं सानना है। सिर्फ इस तरह से हमें क्या करना है कि कंबाइन कर देना, मतलब इकट्ठा कर देना है मैदे को घी में और पानी के साथ। तभी जो बालूशाही की लेयर्स है ना एकदम परफेक्ट बनेगी और अंदर से एकदम जूसी लगेंगे खाने में। देखिए जो मैदा है यहाँ पर उसे मैंने इकट्ठा कर लिया है और ये एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट है। आपको ना और ज़्यादा घी और ना ही पानी डालने की ज़रूरत पड़ेगी, एकदम परफेक्ट यहाँ पर आटा लग जाएगा। अब क्या करेंगे कि आटे को इकट्ठा कर देंगे और पाँच मिनट तक के लिए ढक के छोड़ देंगे ताकि जो आटा है ना थोड़ा सा सेट हो जाए। अब बना लेते हैं चाशनी। तो मैंने यहाँ पर बरगुन्ना चढ़ा दिया है और चाशनी बनाने के लिए ना कोई चौड़े से बर्तन का यूज़ करें ताकि जो बालूशाही है ना अच्छे से उसमें डूब सके।
अब मैं यहाँ ले रही हूँ चीनी। तो मैंने यहाँ पर दो कप चीनी का यूज़ किया है। वैसे आप चाहें तो डेढ़ कप चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बाद में बच ही जाती है। तो और जितना चीनी लेना है ना उसका आधा आपको पानी लेना है। तो मैंने यहाँ पर दो कप चीनी लिया था, तो मैंने यहाँ पर एक कप पानी का इस्तेमाल किया है। अब फ्लेम को ऑन कर देंगे और चीनी को उधर अच्छे से मेल्ट हो जाने के लिए रख देंगे। अभी मैं हरी इलायची कूट रही हूँ जो कि मैं चाशनी में ऐड करूँगी। और देखिए यहाँ पर चीनी और पानी एकदम घुलने लगी है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसमें केसर डाल देंगे। ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। लेकिन केसर या फिर कलर, वैसे हलवाई लोग तो कलर ही ऐड करते हैं, उससे जो balushahi है ना उससे अच्छी सी लाल दिखती है बन मतलब देखने में। तो ऑप्शनल है, डालना चाहें तो ऐड कीजिएगा, अदरवाइज़ स्किप कर लीजिएगा। अब देखिए चाशनी की जो कंसिस्टेंसी है कैसी रखनी है, हल्की हल्की सी चिपचिपी होगी और जैसे ही आप इस तरह से हाथ में उठाएंगे ना तो हल्की सी मतलब कोई तार नहीं बनेगी, लेकिन इस तरह से आपको लगेगी ना कि तार बनने वाली है। अब मैं यहाँ पर आपको दूसरा तरीका दिखाती हूँ। आप प्लेट में ले लें दो बूंद और देखिए इसे फैलाएंगे ना इस तरह से तो हल्की सी फैलेगी, बहुत ज़्यादा नहीं फैलेगी। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो दो तरीका मैंने बताया है और एक और तरीका मैं बता रही हूँ। इस तरह से आप चम्मच में उठा लें चाशनी को या फिर इस तरह से Spatulla में, और जब आप गिराएंगे ना तो जो आखिरी बूंद है ना वो थोड़ा सा टाइम लेगी गिरने में और थोड़ी सी मतलब मतलब खींच करके गिरेगी, मतलब इन द सेंस कि मतलब थोड़ा टाइम लगेगा और उसमें हल्की सी तार बनेगी। तो मैंने यहाँ पर फ्लेम को ऑफ कर दिया है और हरी इलायची का पाउडर ऐड किया है। तो चाशनी हमारी रेडी हो गई है और पाँच मिनट इधर हो गए थे तो जो आटा है वो भी सेट हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि आटे को ना इस तरह से हाथों से फैलाते जाएंगे। आपको अच्छे से इसे इस तरह से फैलाते रहना है। उसके बाद बीच में हम काट देंगे आटे को और इसे क्या करेंगे, दो लेयर्स कर देंगे, मतलब इस तरह से उसी के ऊपर वापस से चढ़ा देंगे और वापस से इसे अच्छे से हम फैलाएंगे। तो ये प्रोसेस आपको करना बहुत ही ज़रूरी है। इसी से जो balushahi है ना अच्छी से एकदम लेयरी बन कर के तैयार होगी, मतलब उसमें अंदर परफेक्ट लेयर आएंगे और बहुत ही अच्छी सी जूसी बनेगी। ये प्रोसेस आपको छः से सात बार करते रहना है। इस तरह से आप फैलाते जाएं यहाँ पर आटे को और उसे वापस से आप इस तरह से काटें और उसके ऊपर आप दूसरे मतलब आटे को रखें और वापस इसे फैलाएं। बहुत ही कम टाइम लगेगा, बहुत ही जल्दी से फैल जाती है, ऐसा कुछ टफ वाला काम नहीं है। छः से सात बार करते करते ये क्या होगा ना, जो आटा है ना यहाँ पर परफेक्ट स्मूथ हो जाएगा। उसके बाद लास्ट में हम क्या करेंगे कि इसी तरह से उसे वापस से हम यहाँ पर काट देंगे। देखिए आप इसके लेयर्स देख सकते हैं कितने परफेक्ट यहाँ पर इसके लेयर्स दिख रहे हैं। तो इससे ज़्यादा हमें और नहीं करना है। मैंने यहाँ पर टोटल सात बार किया है और आटा हमारा यहाँ पर बिल्कुल balushahi banane के लिए तैयार हो गया है।
तो अब हम क्या करेंगे कि आटे को चार पार्ट में यहाँ पर डिवाइड कर देंगे। देखिए इस तरह से। उसके बाद एक पोर्शन लेंगे और हम क्या करेंगे, अब आटे को अच्छे से यहाँ पर चिकना करेंगे, मतलब बाहर बाहर ही आपको इस तरह से चिकना करना है। इस तरह से आप आटे को ले लें और रोल बनाते जाएं। तो इस तरह से क्या होगा ना कि आटा जो है ना बाहर से स्मूथ हो जाएगा और अंदर इसकी लेयर्स रहेगी। और बाहर स्मूथ करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आप बाहर स्मूथ नहीं करेंगे ना तो जब आप balushahi तलेंगे ना तो एकदम से खुल जाएगी और ये बिखर भी सकती है। तो इसीलिए बाहर वाले पोर्शन को आप ज़रूर से स्मूथ करें। और मैंने इसे पांच पार्ट में डिवाइड कर दिया है। और जो भी आपको बाहर में इस तरह से मतलब रिंकल्स दिखे या फिर फट जाए तो आप इस तरह से हाथों से ले लें और उसे चिकना कर दें। देखिए इस तरह से आप एक लोई लें और उसे दबाते हुए हाथों से इस तरह से स्मूथ करते हुए आप इसे थोड़ा सा चपटा कर लें। देखिए यहाँ पर ये बाहर से बिल्कुल स्मूथ लग रही है। अगर नहीं लगे ना तो थोड़ा सा आप इसे पिंच कर दें और बीच में इस तरह से सेंटर में आप इसके कैविटी बना लें। तो इसी तरह से balushahi रहती है इसी शेप में। देखिए बिल्कुल यहाँ पर perfect balushahi हमारी रेडी हो रही है। बाहर को लेकिन आपको स्मूथ करना है, तभी जो balushahi है ना चिकनी, मतलब चिकनी नहीं रहेगी लेकिन खुलेगी नहीं। अब balushahi इधर रेडी हो रही है तो मैंने इधर कढ़ाई चढ़ा दिया है। अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा हम इसमें आटा डाल करके देखेंगे। जो balushahi एकदम लो फ्लेम पे फ्राई होगी तो जैसे ही आप छोटा सा आटा डालें वो ऊपर आ जाए ना तो आप इस तरह से एक एक करके balushahi ऐड कर दें तेल में। जैसे कि हम गुलाब जामुन वगैरह फ्राई करते हैं ना एकदम लो फ्लेम पे और तेल एकदम हल्का गर्म होता है, उसी तरह से आपको यहाँ पर balushahi फ्राई करनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर balushahi ऐड कर दी है और इतने आटे से ना टोटल आपकी 20 से 22 balushahi बन कर के रेडी हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पर अभी आधा ही ऐड किया है। अब फ्लेम को आपको बिल्कुल लो रखना है, बिल्कुल भी आप हाई मत कीजिएगा, नहीं तो जो balushahi है ना ऊपर ऊपर से ब्राउन हो जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। और धीरे धीरे जैसे ही मतलब balushahi पकना स्टार्ट होगी ना, ये ऊपर एक एक करके फ्लोट करके आना स्टार्ट हो जाएगी। और इसी तरह से मैं यहाँ पर बाकी की जो balushahi है ना वो भी रेडी कर लूँगी। बाहर को सिर्फ आपको स्मूथ रखना है और अंदर एकदम लहरी रहेंगे। यही तरीका है balushahi बनाने का और इससे एकदम perfect balushahi बन करके तैयार होंगे। जब हम लोग छोटे रहते थे ना तो मम्मी बनाया करती थी और मम्मी बहुत ही अच्छा बनाती थी। वैसे अभी भी इस तरह से जो balushahi है कई बार शादियों में भी बनाई जाती है। और ये सब रेसिपी ना साल भर में एक आध बार ही घर में बनती है तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आप लोग भी इसे ज़रूर से दिवाली में ट्राई कीजिएगा, एकदम परफेक्ट बन कर के तैयार होगी और आपको खुद यकीन नहीं होगा कि आपने इतनी अच्छी balushahi घर में बना कर के तैयार कर ली है।
देखिए इस तरह से यहाँ पर जो बालूशाही है इसमें अच्छा सा लाइट कलर आ जाएगा ना, तब हम इसे निकाल लेंगे। देखिए हल्का सा इसमें सुनहरा कलर आ गया है और शुरू से लेकर के अंत तक मैंने बालूशाही को लो फ्लेम पे ही फ्राई किया है। तो ये सबसे ज़रूरी बात है बालूशाही बनाने में कि आपको एकदम लो फ्लेम पे फ्राई करना है और बालूशाही में अच्छा सा कलर आने देना है। और जब आप बालूशाही को चाशनी में ऐड करें तो जो चाशनी है ना यहाँ पर हल्की सी गुनगुनी गर्म होनी चाहिए, तभी जो बालूशाही है ना अंदर से भी एकदम जूसी रहेगी। और इस तरह से आप बालूशाही को ऐड कर दें और एक साइड आप दो तीन मिनट के लिए रहने दें, उसके बाद आप इसे पलट दें और वापस से दो मिनट तक के लिए इसमें रहने दें। चार से पाँच मिनट रखने के बाद आप इस तरह से बालूशाही को निकाल लें, इसका जो भी एक्स्ट्रा रस है उसे हटाते हुए। यहाँ पर देखिए बालूशाही कितनी ज़्यादा परफेक्ट बन कर के तैयार हुई है। आप लोग को देख कर के ही पता चल रहा होगा कि कितनी अच्छी बालूशाही बनी है। आप अगर इसे घर में बनाते हैं और मेहमान को सर्व करते हैं तो वो भी नहीं बता पाएंगे कि ये घर में बनी हुई बालूशाही है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और ऊपर से मैंने यहाँ पर पिस्ता से गार्निश किया है ताकि ये देखने में और भी अच्छी लगे। तैयार है मेरी बालूशाही। मैं आपको यहाँ पर तोड़ करके दिखाती हूँ। मैंने वैसे मैंने स्टार्टिंग में भी दिखाई थी, बट अभी आप देखिए अच्छे से कितनी परफेक्ट बन करके तैयार हुई है, एकदम जूसी है और अंदर से परफेक्ट लेयर्स आए हैं इसमें। कैसी लगी आज की वीडियो मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा और पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और इसे आप ज़रूर से घर में ट्राई कीजिएगा और ट्राई करते हैं तो मुझे बताइएगा कि कैसी बनी। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।